फाक्ट नम्ब़ वन गयस, car, truck और bike में तो held होते ही लेकिन क्या आपने कभी सुना कि हابाई जाज में भी होते ही जी हाँ आप ठीक सुनने हभाई जाज में भी होते ही असल में गयस, एरोप्लेंड में होन ग्रावंच्ट आप से बात करने के लिए लगाय जाते ही ये हçon बहुत ही जड़ा हाई टॉन और इंटेंसिटी वाले होती हैं जिसकी आबाध प्लेन के इंजिन से भी ज़्यादा तेज होती है इन ही होन की मदर से किसी भी तरह की इमार्जेंसि को इंडिकेट किया जाता है और तो और इनी हॉन के मदर से पार्किंग और ओइल फिलिंग का काम भी किया जाता है गैस आप लोगों ने टर्टल से आने की कच्छवा तो जरूर दिखा होगा लेकिन क्या आप लोगों ने बीग हेडे टर्टल दिखा है दरासल ये टर्टल बहुती अजीब तरह का टर्टल होता है जिसका सर इतना बड़ा होता है और इसका पूँच इसके बोडी जितना लंबा होता है और इसका बोडी से भी बहुती अजीब होता है और इसे बीग हेडे टर्टल कहते हैं यह टॉटल साउथ हिश्ट एस्या और चाइना में पाए जाते हैं बीग हेडर टॉटल का साइन्टिफिक नाम प्लाटिष्ट और और मेगसेफलम है इस टॉटल की खास बात यह है कि यह पेड और जाडियों पर चड़ सकती है और इस टॉटल को एस्या में खाया जते है और मार्केट में बेचा भी जता है इसलिए यह प्रजाती जंगलों में से तेजी से गाइब हो रही है प्राजिल को सापों का देश कहा जता है क्योंकि यहां इतने साप है कि जितने दुनिया में आपको कहीं और नहीं मिलेंगी लेकिन क्या आप जानते कि दुनिया में एक देश ऐसा भी है जहां एक भी साप पाया ही नहीं जता है उस देश का नाम है आयरलेंड इस देश में साप ना पाय जाने का बज़ा ये कि नीलाखों में बर्ब जमीरी ते और सापों के लिए इतना थंड बर्दस करपाना पसिबल नहीं होता ही इसलिए यहां पर साप नहीं पाय जाते ही इसके अलाबा नीजल लेंड आइसलेंड और ग्रिनलेंड में भी आपको साप नजन नहीं आएंगे क्या आपको इस से पेले तो कि यह जानकारी पता था अगर नहीं पता था तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब करना मत बुलेगा